नमस्कार दोस्तो टेक्निकल मस्ती चैनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ Redmi 10 स्रीज के दो स्मार्टफोन जिसमें पहला स्मार्टफोन हमारे पास है Redmi 10 और दूसरा Redmi 10 पावर इन दोनों स्मार्टफोन की अन्बॉक्सिंग और कंपैरिजन करेंगे एक साथ नजर डारेंगे बेसिक फीचर्स लुक डिजाइन्स कैमरा पर और देखेंगे कौन सा स्मार्टफोन आप के लिए है बेस्ट तो इन दोनों स्मार्टफोन के प्राइज में काफी बड़ा अंतर आपको देखने को मिलेगा लेकिन वीडियो बनाने का रीजन ये है कि आप जब पूरी वीडियो देखोगे तो लास्ट में आप ये कोगे कि ये तो कौपी है जियां रेड्मी 10 का पूरा का पूरा कॉपी किया हुआ है रेड्मी 10 पावर में जो आपको हम आगे वीडियो में बताएंगे तो फ्रेंड्स सबसे पहले दोनों स्मार्टफोन का प्राइज हम जान लेते हैं तो रेड्मी 10 आपको 10,499 रुपे की केमत में मिलता है इसका 4GB 64GB वाल इसके अलावा दोनों स्मार्टफोन में 6000 नमेच की मेगा बैटरी भी मिल जाती है और क्या-क्या दिया गया है दोनों स्मार्टफोन में खास आगे हम वीडियो में देखेंगे तो बने रहेंगे मेरे साथ वीडियो में चैनल पर आए हूँ फर्स टाइम और अगर आपने अ दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स पर आपको मुबैल का डिजाइन देखने को मिल जाता है उपर इंडियाज नमर वन स्मार्टफोन ब्रांड लिखा हुआ है और नीचे मॉडल नेम लिखे हुए है दोनों बॉक्स के बैक साइड में आपको हैडलाइन फीचर्स देखने को म देते हैं और अंदर आपको बिल्कुल सैम एक-एक मिनी बॉक्स मिलते हैं जिनके बैक साइड में लगी है सीम इजेक्टर पिन अंदर क्विक स्टार्ट गाइड और यूजर मैन्वल मिलती है कवर आपको दोनों स्मार्टफोन में नहीं दिये गए हैं और अंदर देखे त 15,000 रुपे का ये स्मार्टफोन है लेकिन आपको इसमें भी 10 वाट का ही चार्जर अडप्टर मिलता है तो दोनों स्मार्टफोन में 5 बोल 2 एंपेर की आउटपुट रेटिंग के साथ 10 वाट के चार्जर अडप्टर दिये गए हैं अलाकि दोनों फोन 18 वाट के फास्ट शौपोर्ट करते हैं लेकिन चार्जर आपको अलग से पर्चेस करने पड़ींगे 18 वाट के इसके बाद दोनों ही स्मार्टफोन में आपको वाइट कलर की टाइप-C USB केविल मिलती है और ये रहे दोनों स्मार्टफोन इन्हेंट दोनों ही स्मार्टफोन काफी जादा लंबे हैं और काफी ज़्यादा भारी लगते हैं और यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन को देखें तो बिल्कुल एक जैसे हैं दोनों स्मार्टफोन दोनों पर आपको drop notch display मिलती है same size आपको दोनों स्मार्टफोन का मिलता है लेकिन दोनों smartphone का जो back panel है वो थोड़ा different आपको नजर आएगा सबसे पहले Redmi 10 का back panel में आपको यहाँ पर lining मिलती है ridges है इन पर scratches कम आते हैं वही पर Redmi 10 power का back panel देखे तो इसके जो back panel है वहाँ पर आपको dot dot देखने को मिलते हैं जहां पर scratches कम आते हैं और इन पर भी ridges दिये गए हैं इवन यहाँ पर दोनों smartphone पर आप cover एक ही लगा सकते हैं यहाँ पर आपको लगा के दिखाते थे यह हमारे पास cover है phone के साथ तो नहीं मिला है दोस्तों जब भी नया mobile purchase करते हो तो एक cover हम इसा लगा के रखे तो इस cover को हम यहाँ पर चड़ाते हैं तो देखिए यहाँ पर यह आ गया है इस पर fit और अब इसी cover को हम Redmi 10 Power पर भी लगाते हैं तो देखते हैं यहाँ पर इस पर कौन सी power आती है यह भी यहाँ पर विल्कुल fit वेल्ट गया है तो इन दोनों smartphone का size, design बिल्कुल एक जैसा आपको नज़र आएगा और अब आपको दोनों smartphone के camera setup दिखाते हैं तो बिल्कुल same to same camera setup आपको दोनों के नज़र आएंगे जहाँ पर आपको right side में Redmi की branding, नीचे fingerfin sensor camera setup के अंदर ही attached आपको मिल जाता है और दूर से देखने पर तो आपको लग रहा होगा कि तीन camera आपको आपके phone में दिये गए हैं लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, करीब से देखें तो दो camera ही मिलते हैं आपको जिसमें mean camera है 50MP का और 2MP का depth sensor camera with LED flashlight दिया गया है फ्रेंट में दोनों smartphone drop notch के अंदर आपको दे रहे हैं ओल्ली 5MP का selfie camera दोनों smartphone के right corner भी बिल्कुल same to same कर भी आपको देखने को मिलेंगे जहां पर लगी है power on key plus volume raw cars उपर की side 3.5 mm का audio jack दोनों smartphone में दिया गया है secondary mic तक नहीं दिया है noise cancellation के लिए left side में मिलती है sim tray दोनों को open करके भी देख लेते हैं dedicated card slot मिल जाते हैं यानि कि दो sim card और एक memory card तीनों आप use कर सकते हैं दोनों smartphone पर और bottom मां आपको primary mic charging jack और speaker grill दिया गया है दोनों smartphone की power को on कर दिया है और brightness कर दिया है full तो बिल्कुल same to same आपको interface दोनों smartphone का नजर आएगा icon बिल्कुल एक जैसे wallpaper भी बिल्कुल एक जैसा यहाँ पर दिया गया है और यहाँ पर आपको करीब से दिखाएं तो edge bezels भी बिल्कुल same to same दोनों smartphone के आपको नजर आएगे corner से thick bezels और नीचे से थोड़े ज़्यादा bezels आपको देखने को मिलेंगे और navigation की यहाँ पर दी गई है इसके अलावा दोनों smartphone में आपको 60Hz का refresh rate मिलता है और user interface home screen में right side में scroll करने पर आपको यहाँ पर सारे के सारे application नजर आते हैं free install app भी यहाँ पर दी गई है हाला कि आप इन्हें uninstall कर सकते हैं इसके अलावा दोनों smartphone में आपको 400 nits की brightness मिलती है colors काफी अच्छे यहाँ पर दिये गए हैं चलिए बात करते हैं display size की तो दोनों smartphone में आपको 6.71 inch की HD plus IPS LCD दी गई है जिसका aspect ratio 20.6 is to 9 screen resolution 720 into 1650 pixel और pixel density 269 ppi की दोनों smartphone में दी गई है screen protection के लिए आपको दोनों smartphone में Corning Gorilla Glass 3 का protection भी दी आ गया है तो दोस्तों कोई भी अंतर यहाँ पर अभी तक हमें नजर नहीं आया है दोनों smartphone में सिर्फ back panel को छोड़ गे चलिए दोनों smartphone की setting को एक साथ open कर लेते हैं तो setting open करने के बाद भी जो अंदर interface है वो दोनों smartphone का आपको बिल्कुल एक जैसा नजर आएगा सारे के सारे जो option हैं वो बिल्कुल same to same जगाओ पर रखे गए हैं जिसमें सबसे उपर about phone section आपको मिलता है दोनों को open करें तो MIUI version आपको दोनों smartphone में 13 दिया गया है उसकी details आपको यहां से मिल जाती है अभी जो storage use हो रखा है दोनों smartphone में वो सिर्फ preinstall app और system ने लिया हुआ है बाकि सब कुछ आपको 0 byte ही दिखाई देगा android version दोनों smartphone में आपको 11 दिया गया है और android security update जो है वो आपको अलग-अलग दोनों smartphone में मिलेंगे दोनों smartphone के all space vacation को open करें तो सबसे पहले हम Redmi 10 का आपको दिखा देते हैं 4GB RAM LPDDR4X की आपको इसमें मिलती है plus 1GB additional RAM यानि की virtual RAM भी आपको इसमें मिल जाती है तो total 5GB RAM आपको इसमें दी गई है इसके बाद हम Redmi 10 power में देखें तो 8GB आपको इसमें RAM मिलती है plus 3GB virtual RAM यानि की total 11GB RAM आपको इसमें मिल जाती है बात करें दोनों smartphone के processor की तो 2.4GHz का octa-core processor आपको दोनों smartphone में मिलता है बिल्कुल same to same और chipset भी बिल्कुल same है Qualcomm Snapdragon 680 का दिया गया है 6NM का fabrication Graphic Adreno 610 के आपको दोनों smartphone में मिलते हैं के अलावा expandable memory दोनों smartphone में 1TB तक आप बढ़ा सकते हैं Storage type UFS 2.2 का आपको दिया गया है चलिए दोस्तों अब दोनों smartphone के camera पर भी नजर डालते हैं तो दोनों smartphone के जो rear camera है उन्हें हमने normal mode में on कर दिया है तो camera clarity आपको ठीक ठाग मिल जाती है bright और colorful camera दिया गया है clarity भी ठीक ठाग लग रही है बिलकुल same to same है दोनों smartphone के camera कोई भी अंतर आपको नजर नहीं आएगा दोनों smartphone के camera में zooming भी देखते हैं तो यह Redmi 10 है जिससे आप कर पाओगे 10 गुना zoom यह हमने 10x zoom कर दिया है और Redmi 10 power से भी करते हैं zoom तो यह भी हम यहां से ले गए पूरा 10 गुना zoom आप इससे कर सकते हैं तो दोनों smartphone का full zoom quality कुछ आज़ा आपको नजर आएगा इसके लावा camera features देखे तो प्रो मोड वीडियो मोड पॉर्टेड मोड और मोड सेटिंग में देखे तो 50 Megapixel का camera है वह यहां से इनेबल होगा दोनों smartphone में अब थोड़ी सी clarity और बढ़ गई है और लेकिन यहां पर आप जूम नहीं कर पाओ गया आप दो इहरे वह तक जूम कर सकते हैं दोस्तों 50 Megapixel camera इनेबल होने के बाद भी दोनों smartphone में आप 2X तक जूम कर सकते हैं इसके अलावा दोनों में आपको night mode short video mode slow motion भी दिया गया है दोनों smartphone में और time lapse का option भी मिल जाता है तो camera features मुझे काफी एच्छे लगे दोनों smartphone के लेकिन अगर ultra wide angle camera भी दिया गया होता तो और भी बढ़िया रहता अब दोनों smartphone की height भी देख लेते हैं तो 169.5 mm की height आपको दोनों smartphone में मिलती है 76.5 mm की width और thickness 9.1 mm की width दोनों का बिलकुल Sam 203 gram और दोनों के अंदर 6000 mm की battery लगी हुई है तो friends ये थे Redmi 10 series के दो बहतरीन smartphone तो अब यहां पर आपने देख लिया होगा Redmi 10 power जिसकी कोई यहां पर promotion भी नहीं किया Redmi ने और चुपके से market में निकाल दिया है Redmi 10 power को और यह जो smartphone है इसका price आप सिर्फ RAM की बज़ों से दे रहे हैं बाकी सब कुछ आपको same to same मिल जाता है जो साड़े 10,000 रपे का mobile आपको दे रहा है वो ही तो यह दे रहा है बस यहां पर virtual RAM बढ़ा दी और 8GB आपको इसमें जो main RAM है वो दे दी उसी का price आपने यहां पर देना है spawn में तो friends यहां पर आपको ध्यान देने वाली बात है कि आपको यहां पर कुछ भी नहीं करना है इस phone को ignore कर दीजे मेरे हिसाब से दोस्तों यह phone तो purchase करने like नहीं है Redmi 10 power जैसा ना charger box के अंदर डाला हुआ है और बात करें इसके camera की तो यहां पर नहीं कोई ultra wide नहीं micro sensor कोई भी camera आपको यहां पर नहीं दिया गया है पीछे यहां पर fingerfin sensor आपको मिलता है जबकि आजकल हमें आदत होगी है side mountain rear fingerfin sensor की कुछ इस तरह से आप fingerfin sensor का use कर सकते है ना कि आप यह वा आपके लिए रहता हाला कि क्योंकि RAM क्योंकि इसमें RAM आपको ठीक मिल जाती है बाकी कुछ भी आपको इसमें ठीक नहीं दिया गया है तो आसा करता हूं मेरे दोरा दी गई जानकारी आपके जरूर कुछ काम आएगी जिससे आपको mobile purchase करने में कोई दिकत नहीं आएगी ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अन्बॉक्सिंग के साथ तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद